हेलो क्लास थर्ड, आज आप मैथ में स्टडी करेंगे Exercise 8.4। तो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, fill up the blanks by using greater or smaller to make the statement true. तो देखिए यहाँ फर्स्ट क्या है, सेवन बाई नाइन और फोर बाई नाइन। तो ऑलरेडी देखिए फिल है, लेकिन मैं आपको एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ कि कैसे हुआ आपका ये। तो यहाँ देखिए क्या है, जब डिनोमिनेटर इक्वल होते हैं आपके, वो फिलहाल जितने भी क्वेश्चन है उसमें सब में डिनोमिनेटर इक्वल ही रहेगा। ओके, तो देखिए आपको छोटी कौन सी फ्रैक्शन दिख रही है, four, four by nine, four number छोटा है तो ये वाली फ्रैक्शन आपकी छोटी हो जाएगी और सेवन बाई नाइन क्या हो जाएगी, ग्रेटर। तो यहाँ पे आप ग्रेटर का साइन फिल कर देंगे। सेकेंड ऐसे ट्वेल्व बाई क्या है आपका नाइनटीन और फिफ्टीन बाई नाइनटीन, तो फिफ्टीन बाई नाइनटीन क्या हो जाएगा, ग्रेटर हो जाएगा। थर्ड सी में क्या है, थ्री बाई फोर और थ्री बाई एट। यहाँ पे देखिए थोड़ा सा ऐसा क्वेश्चन होना नहीं चाहिए था, मैंने बोला था। तो यहाँ पे देखिए डिनोमिनेटर इक्वल नहीं है तो टू से अगर मल्टीप्लाई कर देंगे तो फोर टू से यहाँ कितना हो जाएगा एट और ऊपर कितना हो जाएगा सिक्स, तो सिक्स बाई एट आपका ग्रेटर हो रहा है, इसलिए थ्री बाई फोर क्या हो जाएगा, ग्रेटर हो जाएगा। Then यहाँ पे कितना है, आ, यहाँ पे आपका, इसको आप दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे क्या है, सिक्सटीन और सिक्सटीन है ऊपर, नीचे ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी नाइन। तो जब न्यूमरेटर इक्वल होता है तो जो फ्रैक्शन छोटी दिखती रहेगी वो रियल में क्या होती है, ग्रेटर। तो यहाँ छोटा क्या दिख रहा है आपको, सिक्सटीन बाई ट्वेंटी सेवन, तो ये आपका ग्रेटर हो जाएगी, स्मॉलर में नहीं आएगी। Okay, then question number E, यहाँ पे भी देखिए न्यूमरेटर इक्वल है तो जो आपको स्मॉल दिख रही होगी फ्रैक्शन वो स्मॉल नहीं होगी, क्या होगी, ग्रेटर होगी। तो स्मॉल क्या दिख रही है, फिफ्टीन बाई ट्वेंटी थ्री, इसलिए आपके यहाँ पे क्या है, ये ग्रेटर हो जाएगा। Then next ई, यहाँ पे देखिए न्यूमरेटर आपके इक्वल नहीं है लेकिन डिनोमिनेटर क्या है, इक्वल है, तो जो आपको ग्रेटर दिख रहा है वही फ्रैक्शन आपकी ग्रेटर होगी। ओके, नेक्स्ट, तो यहाँ देखिए क्वेश्चन क्या है, put the following fraction into ascending order. Okay, आपको फ्रैक्शन को असेंडिंग ऑर्डर में राइट करना है। तो क्वेश्चन क्या है, one by eight, one by two, one by four, one by three, one by six. तो यहाँ न्यूमरेटर इक्वल है, तो जब न्यूमरेटर इक्वल होता है तो जो फ्रैक्शन आपको बड़ी दिखती रहेगी वो छोटी होगी। तो फर्स्ट नंबर पे क्या हो जाएगा, वन बाई एट, ओके, और सेकंड नंबर पे क्या हो जाएगा, वन बाई सिक्स, थर्ड नंबर पे क्या हो जाएगा, वन बाई फोर, और फोर्थ नंबर पे कितना हो जाएगा one by three, five number पे कितना राइट करेंगे वन बाई टू। इसका देखिए जो आंसर ये आएगा ये आपका थोड़ा रॉन्ग है, ये डिसेंडिंग ऑर्डर में हो गया है, तो आप करेक्ट राइट करेंगे जो मैंने नंबर बताया उसके अकॉर्डिंग। नेक्स्ट है question two by four, four by nine, eight by nine, five by nine and six by nine. तो यहाँ पे डिनोमिनेटर इक्वल है, तो जब डिनोमिनेटर इक्वल होता है तो जैसा आपको दिख रहा है वैसा ही रहता है, तो टू बाई नाइन यहाँ पे आपका स्मॉलर हो जाएगा, तो फर्स्ट नंबर पे आप इसे राइट करेंगे, देन आपका फोर बाई नाइन हो जाएगा, देन आपका फाइव बाई नाइन हो जाएगा थर्ड नंबर पे, then six by nine fourth number पे, और फाइव नंबर पे क्या राइट करेंगे एट बाई नाइन, ऐसे राइट करेंगे। ओके, यहाँ पे भी आपका ये डिसेंडिंग ऑर्डर में है राइट, ठीक, तो इसे भी आप नोट नहीं करेंगे, जो मैंने बताया वैसे नोट करिए, ये रॉन्ग है आपका। ओके, फर्स्ट वाला भी रॉन्ग है और सेकेंड वाला भी डिसेंडिंग ऑर्डर में ये है, दोनों दो के दोनों फ्रैक्शन राइट हो गई यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या है, put the following fraction into descending order. Okay, आपको डिसेंडिंग ऑर्डर में राइट करना है, यानी ग्रेटर टू स्मॉलर। तो यहाँ पे देखिए क्या वन बाई एट, ये फर्स्ट वाला ही क्वेश्चन है। ओके, तो आपको पता ही कौन सा ग्रेटर होगा, तो ग्रेटर में आपका कितना हो जाएगा one by two, then one by three, then one by four, then one by six और then one by eight. Okay, next question number B क्या है, two by nine, four by nine, eight by nine, five by six, sorry five by nine, six by nine. ये भी वही क्वेश्चन है, डिसेंडिंग में लिखना है, तो eight by nine, six by nine, five by nine, four by nine and two by nine हो जाएगा। ओके।